नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज का सेशन हमारा काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि आज के इस सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं एक ऐसे विषय के बारे में जो कि संबंधित तो रसिया से है, रसिया यानी कि रूस से संबंधित है, लेकिन उसकी वजह से भारत की चिंताएँ जो हैं वो काफ़ी हद तक बढ़ गई हैं। क्या है ऐसा मामला कि रूस के कारनामों की वजह से या फिर रूस के किसी प्रकार के नुकसान की वजह से चिंताएँ भारत के अंदर बढ़ रही हैं? और आप जो है कमेंट करके ज़रूर बताइए कि क्या ये चिंताएँ होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। मामले को पूरी तरह से एक्सप्लेन किया जाएगा। बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब का बटन दबाकर औपचारिकताएँ पूरी करना बिल्कुल ना भूलें। चर्चा को शुरू करते हैं न्यूज़पेपर्स की कुछ हेडलाइंस के माध्यम से। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, Ukrainian defenders destroy Russian T ninety tank. रूस और यूक्रेन के बीच में बहुत लंबे समय से युद्ध चल रहा है। लगभग फरवरी के शुरुआत में ही ये युद्ध हुआ था और अब तक जो है ये युद्ध पूरी तरह से चल रहा है। और इतनी पूरी दुनिया में किसी को उम्मीद नहीं थी कि ये युद्ध इतना लंबा खिंच जाएगा, क्योंकि सभी को उम्मीद थी कि रसिया जो है यूक्रेन को कहीं ना कहीं बहुत जल्दी हरा देगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यू, Ukraine जो है वो युद्ध में ना सिर्फ अभी तक डटा हुआ है पूरी तरह से, बल्कि रूस को काफ़ी भारी हद तक नुकसान भी रसिया के द्वारा, यूक्रेन के द्वारा पहुंचाया जा रहा है। इसी में खबर आई कि Ukrainian defenders destroy Russian T ninety tank, कि यूक्रेन की जो सेना है उसके द्वारा रसिया के टी नाइन्टी टैंक को डिस्ट्रॉय किया गया। अब सवाल मन में आता है कि ये टैंक जो है डिस्ट्रॉय किए जा रहे हैं रसिया की, कि भारत का इससे संबंध क्या है? तो भारत का जो संबंध है इससे, इसके बारे में भी आगे विस्तार पूर्वक चर्चा की जाएगी। Tank the weak link of the Russian army, जहां टैंकों को एक और कंसीडर किया जाता है कि टैंक जो हैं यदि किसी सेना में या किसी युद्ध में शामिल होते हैं तो वो पूरी के पूरे युद्ध को एक तरफा बना देते हैं। लेकिन ये Russia Ukraine War के अंदर ये टैंक जो हैं ये रसिया की एक वीक लिंक की तरह, एक कमज़ोर कड़ी की तरह ये इनको दर्शाया जा रहा है। न्यूज़ में इसी प्रकार की न्यूज़ें चल रही हैं। Russia struggling to repair thousands of destroyed combat vehicles, British intelligence says. British intelligence जो है उसके द्वारा एक खबर आई कि रसिया जो है उस वो अपने टैंक्स और जो व्हीकल्स हैं उसके कॉम्बैट व्हीकल्स, मतलब लड़ाई में काम आने वाली जो गाड़ियाँ होती हैं, बख्तरबंद गाड़ियाँ हो, मान हो सकती हैं या किसी अन्य प्रकार की कोई वाहन हो सकता है जो कि युद्ध के दौरान काम में आता है, उन्हीं को कॉम्बैट कॉम्बैट व्हीकल्स बोला जाता है। तो अपने जो थाउजेंड्स, हजारों की संख्या में कॉम्बैट व्हीकल्स जो हैं इनको रिपेयर नहीं कर पा रहा है रसिया और इनके जो टैंक हैं लगातार डिस्ट्रॉय किए जा रहे हैं। Ukrainian troops hit Russian tank in catastrophic explosion at as Kremlin admits losses. यहाँ तक कि जो क्रेमलिन है, क्रेमलिन यानी कि जो रूस का संसद भवन है, रूस की संसद ने भी इस बात को एक्सेप्ट किया है, माना है कि हाँ कि हमारे जो टैंक हैं उनका उनका नुकसान जो है रसिया के टैंक्स का नुकसान जो है यूक्रेन के द्वारा किया गया है, ऐसा जो है इनका भी मानना है। अब क्या ये हश्र हुआ है इसके टैंक्स का, आप यहाँ देख सकते हैं कि इस प्रकार का कुछ हश्र जो है इसके टैंक्स का हुआ है। यहाँ पर ये टैंक जो है आपको टूटी फूटी कंडीशन में दिखाई दे रहे हैं और ऐसे सिर्फ दो चार दस टैंक नहीं है, बल्कि ये हजारों की संख्या में ऐसे टैंक्स हैं। इस वीडियो के माध्यम से आप देखिए कि किस प्रकार से एक रशियन टैंक जो है वो जा रहा है आगे और यूक्रेन के द्वारा इसको हमला करके निशाना बनाकर पूरी तरह से बर्बाद किया जा रहा है, डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। इस प्रकार से लगातार गतिविधियां होती जा रही हैं और रसिया जो है लगातार अपने टैंक्स को बचाने में नाकाम साबित हो रहा है और रसिया के टैंक जो हैं कहीं ना कहीं इस युद्ध में उसके काम में नहीं आ रहे हैं। ये आप देख सकते हैं पुतिन महोदय को, जिनकी चिंताएं लगातार बढ़ती जा रही हैं, जो क्योंकि इनके टैंक्स जो हैं इस युद्ध में काम नहीं आ रहे हैं। मन में सवाल तो ज़रूर उत्पन्न हो रहा होगा कि ये जो खबर है ये रसिया से संबंधित है, टैंक जो है रसिया के डिस्ट्रॉय हो रहे हैं, तो भारत को इससे क्या मतलब है। इसी बारे में भी चर्चा आगे करेंगे। तो लगभग जो है दो हज़ार छह सौ बहत्तर टैंक, ये एक बहुत बड़ी संख्या होती है। दो हज़ार छह सौ बहत्तर टैंक जो हैं लगभग इनके अब तक बर्बाद किए जा चुके हैं, ऐसी खबर आई है और आगे भी ये बर्बाद किए जा रहे हैं, इनका डिस्ट्रॉय जो है यूक्रेन के द्वारा लगातार किया जा रहा है। अब चर्चा करते हैं आगे, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। रूस और यूक्रेन के बीच जारी भीषण जंग खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। इस भयानक युद्ध में पुतिन की सेना को भारी नुकसान उठाना पड़ा है और यूक्रेन की सड़कें तो रूसी टैंकों का कब्रिस्तान बन गई हैं। यूक्रेन के अंदर ये युद्ध चल रहा है और यूक्रेन की जो सड़कें हैं उनको टैंकों का कब्रिस्तान बताया जा रहा है, जैसे कि रशियन टैंक्स का कब्रिस्तान ये बन गया है। पूरी दुनिया में अपनी जोरदार ताकत के लिए चर्चित टी सेवेंटी टू और टी नाइन्टी, अब यहाँ ये दो टैंक की जो बात चल रही है, टी सेवेंटी टू टैंक और टी नाइन्टी टैंक, इन्हीं से जो है पूरा मामला संबंधित है, टी सेवेंटी टू और टी नाइन्टी से। इनके जैसे टैंक जो है पश्चिमी देशों की एंटी टैंक मिसाइलों के आगे ढेर हो जा रहे हैं। अब यहाँ एक हमने देखा एंटी टैंक मिसाइल, मतलब एक ऐसी मिसाइल जो कि टैंक्स को बर्बाद कर देती है। तो किनके द्वारा ये बर्बाद किए जा रहे हैं? एक तो बात आती है यहाँ पर एंटी टैंक मिसाइल की। इससे अब यह खतरा सताने लगा है कि क्या मध्यकालीन युग में युद्ध युद्धों की जान कहे जाने जाने वाले हाथियों की तरह, जिस प्रकार से मध्यकाल के अंदर हाथियां हाथी जो होते थे वो युद्ध के काम में आते थे, उसी तरह से वर्तमान में जब हमने वर्ल्ड वॉर टू देखा था तो उस समय टैंक जो हैं युद्ध का निर्णायक रुख बदलने के अंदर मुख्य भूमिका टैंकों की रहा करती थी। क्या ये टैंक जो है भविष्य की जंग से लापता हो जाएंगे? जो फिलहाल हम कंडीशंस देख रहे हैं उससे जो है काफ़ी हद तक ऐसा विचार किया जा सकता है। यूक्रेन रूसी टैंकों का कब्रिस्तान बनाना भारत समेत पूरी दुनिया में युद्ध के मैदानों की रणनीति को बदलने वाली घटना साबित हुआ है। इससे जो है अन्य देशों की ने भी अपनी जो युद्ध की रणनीतियाँ होती हैं उसको बदलने में पूरी तरह से कहीं ना कहीं मजबूरी दिखाई है। टैंक दूसरे विश्व युद्ध के समय से ही आधुनिक युद्धों की शान रहे हैं, लेकिन हमलावर ड्रोन विमानों और एंटी टैंक मिसाइलों। अब यहाँ दो चीज़ें हमने देखी, एक हो गई ड्रोन विमान और दूसरी हो गई anti tank missile. Anti tank missile क्या है और ड्रोन क्या है, इनके बारे में चर्चा करेंगे। सफल इस्तेमाल ने भविष्य पर सवालिया निशान जो है खड़े कर दिए हैं टैंक के भविष्य पर। टी सेवेंटी टू और टी नाइन्टी टैंक भारतीय सेना की जान रहे हैं। अब यहाँ कड़ी शुरू होती है कि भारत को इससे क्या मतलब है। जो दो टैंक हैं ये टी सेवेंटी टू और टी नाइन्टी जो कि रसिया के द्वारा इस्तेमाल किए जाते हैं, वही टैंक जो हैं भारत के द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे हैं। वर्तमान में भी सबसे ज़्यादा संख्या में यही दोनों टैंक भारत के पास मौजूद हैं। भारत की जो टैंक है, जो टी नाइन्टी जो है, हम उसको भारत के अंदर भीष्म नाम से जानते हैं। टी नाइन्टी और टी सेवेंटी टू टैंक जो है ये भारत के द्वारा भारतीय सेना की जो है जान रहे हैं और हजारों की तादाद में इन्हें सेना में शामिल किया गया है। द प्रिंट की रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन की जंग में रूस के करीब 1400 टैंकों को या तो नष्ट होने या वो हमने अभी खबर देखी कितने जो हैं हो गए। इन्हें अमेरिका के जेवलिन, स्वीडन और ब्रिटेन के एनएसडब्ल्यू टैंक मिसाइलों तथा ड्रोन विमानों की मदद से यूक्रेन की सेना नष्ट किया, यूक्रेन की सेना के द्वारा इनको नष्ट किया जा रहा है। ये हम देख सकते हैं, ये है एक anti tank missile. Anti tank missile जो है कुछ इस प्रकार की मिसाइल होती हैं जिसको किसी भी सैनिक, अब कोई एक सैनिक जो है अपने कंधे पर रखकर जो है इसके द्वारा मिसाइल को छोड़ सकता है और ये जो है गाइडेड मिसाइल्स होती हैं। एक बार निशाना लगाने के बाद ये टैंक को उसके इंजन की गर्मी से ढूंढ लेती हैं और टैंक को जो है तबाह कर देती हैं। तो इस प्रकार की मिसाइलें जो हैं, जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं जैसे कि अमेरिका और यूरोप के यूरोपियन कंट्रीज़ जो हैं, उनके द्वारा ये भारी मात्रा में रसी यूक्रेन को उपलब्ध कराई जा रही हैं, जिनकी मदद से यूक्रेन रसिया पर कहीं ना कहीं भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ इस प्रकार से चलाई जाती है ये जो एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स होती हैं। यहाँ से एक मिसाइल गई और इसने जो है टैंक को पूरी तरह से मार मार गिराया और दूसरी मिसाइल आप देखेंगे यहाँ से जो है ये छोड़ी जाएगी और मिसाइल जाने के बाद जो इसके बराबर में गाड़ी खड़ी हुई थी वहाँ पर जाकर इसको हिट करेगी और सटीक निशाना लगाती हैं ये जो है एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स जो हैं। आगे चर्चा करते हैं तो Ukrainian troops blow up Russian tanks with T B two drones. हमने जो है एंटी टैंक मिसाइलें देखी कि किस प्रकार से ये कार्य करती हैं। दूसरा जो हम देख रहे हैं वो बात कर रहे हैं टी बी टू ड्रोन्स। अब ये टी बी टू ड्रोन्स कौन से हैं? तो ये तुर्की, जो हम एक देश जानते हैं टर्की, जिसने अपना वर्तमान में नाम परिवर्तन किया है, जिसको अब तुर्की नाम से जाना जाता है तुर्की, तो उसके जो है ड्रोन हैं ये टी बी टू ड्रोन जो है ये तुर्की के ड्रोन है, जिसको बायरख्तार ड्रोन के नाम से भी जाना जाता है, बायरख्तार ड्रोन। इसने जो है रसिया की मिलिट्री के अंदर इन टैंकों को बहुत भारी नुकसान पहुंचाया है। इस ड्रोन के, ये ड्रोन क्या करते हैं, ये ड्रोन जो है इनको रडार की मदद से जो है ढूंढ पाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ये साइज़ में बहुत छोटे होते हैं। एक हवाई जहाज़ की तरह ये साइज़ में नहीं होते, बल्कि ये छोटे होते हैं। और दूसरी बात, ये किसी भी ऊंचाई पर उड़ सकते हैं, ये ज़मीन के पैरेलल भी उड़ सकते हैं बहुत कम ऊंचाई पर, और ज़मीन से काफ़ी ऊंचाई पर भी इनको उड़ाया जा सकता है। जो हम देख पा रहे हैं ड्रोन्स होते हैं, इनके अंदर मानव को बिठाने की ज़रूरत नहीं होती है, बल्कि ये जो है दूर से ही कंट्रोल किए जाते हैं लोगों के द्वारा, आर्मी के द्वारा दूर बैठकर इनको कंट्रोल किया जाता है। और हम जो बात कर रहे हैं तुर्की के जो बायरख्तार ड्रोन है, इसकी खूबियों की अगर चर्चा की जाए तो एयर डिफेंस सिस्टम को ये चकमा देने में माहिर। जो एयर डिफेंस सिस्टम होता है, एयर डिफेंस सिस्टम एक ऐसा सिस्टम जो कि किसी भी खतरे को आज जैसे कि कोई मिसाइल यदि आ रही है देश के ऊपर तो एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो अपने आप एक्टिव एक्टिव होने के बाद उसके अंदर से एक मिसाइल छोड़ दी जाती है, जो कि टारगेट पर आने वाली मिसाइल या फिर किसी अन्य तरह के खतरे को डिस्ट्रॉय कर देती है। तो जो एयर डिफेंस सिस्टम होता है, ये इसको चकना, चकमा देने में जो है माहिर है। ये बायरख्तार ड्रोन तुर्की के द्वारा बनाया गया है। 225 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकता है 18,000 फुट की ऊंचाई तक जा सकता है। चार स्मार्ट मिसाइल या 330 पाउंड विस्फोटक ये अपने साथ में ले जा सकता है। ये ड्रोन उनतालीस फुट लंबा 21 फुट चौड़ा है, टैंक और एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह कर सकता है। रसिया के अंदर जो टैंक को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है वो इसी बायरख्तार ड्रोन को पहुंचाया गया है। अब जो है बायरख्तार ड्रोन की हमने चर्चा की जो कि तुर्की के द्वारा बनाया गया है, तो भारत को इससे जो है क्या खतरा है? तो इस चिंता जो है भारत की इसलिए है, हमने जो है टैंक के बारे में देखा, हमने जो है इन ड्रोन्स के बारे में देखा और एंटी टैंक मिसाइल्स के बारे में भी देखा। अब चर्चा करते हैं कि इसलिए हो रही भारत को ज़्यादा चिंता। हमारे जो बासठ परसेंट हथियार हैं, इससे भी ज़्यादा का आयात जो है हम रसिया से करते हैं और रशियन मेड वेपन्स हमारे पास बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मौजूद हैं। बत्तीस परसेंट हिस्सा ये रूस के कुल वेपन एक्सपोर्ट का है। 2016 से रूस पर निर्भरता घटाने की शुरुआत की, जिससे कि आत्मनिर्भर भारत के तो, प्रोग्राम के तहत हम जो है तमाम तरह के टैंक आदि जो है भारत के अंदर विकसित करने के लिए लगातार इन्वेस्टमेंट्स किए जा रहे हैं और इसकी जो है सफलता हमें देखने को अब मिल रही है। तेईस परसेंट रह गया है रूस के कुल वेपन एक्सपोर्ट का भारत में हिस्सा, छियासठ परसेंट हिस्सा भारतीय टैंक फोर्स में रूस निर्मित T seventy two M one का है। अब यहाँ हम देख रहे हैं टी सेवेंटी टू जो टैंक है, जो रशियन निर्मित टैंक है, वो भारत के अंदर हमारी भारतीय सेना इनको प्रयोग में लाती है और जो है रसिया के साथ जब ऐसा हो सकता है तो भारत के टैंकों के साथ भी ऐसा होना संभव है, क्योंकि भारत जो है दोनों तरफ अपने दुश्मनों से घिरा हुआ है। एक तरफ उत्तर में बात करें तो चाइना जो है भारत का एक सबसे बड़ा दुश्मन है और दूसरा हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान जो है वो भी भारत का एक बहुत बड़ा ही दुश्मन माना जाता है। तीस परसेंट रूस में ही बने हुए टी नाइन्टी टैंक भारतीय सेना के पास हैं। रूस में बने हुए टी नाइन्टी टैंक जो है वो भी हमारी सेना के पास हैं और टी सेवेंटी टू टैंक जो हैं वो भी हमारी सेना के जो है पूरी तरह से प्रयोग में ला सकती लाती है। ये टी नाइन्टी टैंक जो भीष्म नाम से जाना जाता है और ये जो है टी सेवेंटी टू टैंक जो है इसको हम तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। टी सेवेंटी टू टैंक को भारत के अंदर जो है अजेय नाम से जाना जाता है। अजेय नाम हमने इसका रखा हुआ है। यूरोप के बाहर भारत का पहला, भारत ऐसा पहला देश है जिसने रूस से टी सेवेंटी टू टैंक जो है खरीदा है। वर्तमान में भारत के पास टी टू सेवेंटी टू टैंक जो है इसके तीन वेरिएंट हैं, करीब 2000 से अधिक यूनिट हैं। यह बेहद हल्का टैंक है जो 780 हॉर्स पावर की जनरेट करता है। यह जो है न्यूक्लियर वेपन ले जा सकता है, बायोलॉजिकल वेपन ले जा सकता है और केमिकल हमले जो हैं इनसे बचने के लिए और ऐसे हमलों को करने के लिए भी ये जो है जाना जाता है। इसके अंदर क्षमताएं अपार हैं। यह 1970 के दशक में भारतीय सेना का हिस्सा बना था। अजेय में 125 एम एम की गन लगी होती है, साथ ही इसमें फुल एक्सेलरेटिव रिएक्टिव आर्मर भी लगा हुआ होता है। इसी प्रकार से बहुत बड़ा जो टैंक होता है वो है टी नाइनटी टेन, जिस T ninety main battle tank, जिसको कि भीष्म नाम से जाना जाता है भारत के अंदर। ये भी जो है बड़ी मात्रा में भारत के द्वारा अपने साथ में प्रयोग लाए जाते हैं। अब ये बात होगी भारत की जो चिंता है वो है टैंक के माध्यम से। अब दूसरी चिंता जो आती है हमारी वो है कि पाकिस्तान को, Pakistan getting Bayraktar T B two drones into its air defence network aims to promote synergy in counter air ops. अब ये जो खबर है ये बढ़ाएगी चिंता को थोड़ा सा और ज़्यादा कि जो तुर्की के द्वारा जो हम अभी ड्रोन की चर्चा कर रहे थे, T B drone, T B two drone या फिर बायरक्तार ड्रोन, वो जो है पाकिस्तान को मिलने वाले हैं। और यहाँ तक की खबरें आ रही हैं कि पाकिस्तान के पास वो ड्रोन्स जो हैं पहुँच भी चुके हैं। रसिया ने कहा था कि no Bayraktar drone for India की रसिया, रसिया नहीं तुर्की, तुर्की जो है कि वो इंडिया को बायरक्तार ड्रोन्स को नहीं बेचेगा। Turkish CEO says will sell to T B two U UAV only to brotherly nations. Brotherly nations जो है कौन कौन है रसिया, इसके तुर्की के, जैसे कि पाकिस्तान इसका ब्रदरली नेशन है, इसका पड़ोसी मित्र है, दोस्त है, और दूसरा यूक्रेन जो है वो भी इसका दोस्त है। हालांकि रसिया भी तुर्की का दोस्त है, लेकिन जब व्यापार का नंबर आया तो इसने जो है यूक्रेन को चुना। यूक्रेन को जो है इसने भारी मात्रा में ये ड्रोन्स मुहैया कराए हैं और पाकिस्तान को जो है ये ड्रोन्स जो है ऑफर किए गए थे और खबरें जो है आ रही हैं कि ये ड्रोन्स पाकिस्तान के पास भी पहुंच चुके हैं। जब ये ड्रोन पाकिस्तान के पास पहुंच चुके हैं तो अब जो है वर्तमान में खतरा भारत के पास हो जाता है। जब इतनी बात की चर्चा हो रही है तो चर्चा इस बात की भी होनी चाहिए कि क्या कारण है कि ये रसिया के टैंक हैं वो इतनी ज़बरदस्त तरीके से ब्लास्ट कर रहे हैं, ये जो है क्यों इतनी बुरी तरह से बर्बाद हो रहे हैं। तो कुछ जो रक्षा विशेषज्ञ हैं, रक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि जो टैंक्स हैं रसिया के, उनके अंदर जो आर्मर भरा हुआ होता है, जो गोला बारूद जो भरा हुआ होता है इसके अंदर, जैसे कि ये हम बैरल देख सकते हैं, बैरल के अंदर से जो गोला निकलता है और इसके अंदर गन्स लगी होती हैं, गन्स के अंदर जो एम्यूनेशन वगैरह काम में आता है, तो ये एम्यूनेशन जो स्टोर होता है रशियन टैंक्स के अंदर, तो जहाँ बैठने की जगह होती है, इसको ऑपरेट करने वाला जो क्रू मेंबर होता है, इनके बैठने की जगह के जस्ट नीचे इसके द्वारा इसमें जो है ये आर्मर जो है फिट लग होते हैं और ये इसके जो पेलोड है ये इसके अंदर भरा हुआ होता है, जहां लोग बैठते हैं उसी के जस्ट नीचे। इस किसी प्रकार से यदि कोई इसका ढक्कन खोलने के बाद जो इसका कैप होता है उसको खोलकर जो है यदि चलाया जाता है तो ऐसा माना जाता है कि ये ड्रोन आता है बायरक्तार ड्रोन, और इसके अंदर से जो है गोला बारूद आदि इसके अंदर फेंक दिया जाता है, जो कि ब्लास्ट करने के बाद इसके अंदर टैंक के अंदर ही मौजूद गोला बारूद जो है वो ब्लास्ट कर जाता है और टैंक पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है। बाकी जो अदर देशों के टैंक हैं उनके अंदर क्या होता है, उनके अंदर जो हम लाल रंग का यहाँ देख पा रहे हैं अदर टैंक्स में, ये अन्य देशों के द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे टैंक हैं। ये जर्मनी का टैंक है और ये जो है यूनाइटेड स्टेट्स के द्वारा टैंक इस्तेमाल किए जाते हैं। इनके अंदर जो आर्म्स एंड एमुनेशंस रखने की जगह होती है वो पीछे होती है और इन दोनों जगहों के बीच में जो क्रू मेंबर्स के बैठने की जगह होती है और जो आर्मर रखने की जगह होती है, इन दोनों के बीच में प्रॉपर गैप और प्रॉपर शील्ड का प्रयोग किया जाता है, जिससे कि यदि आर्मर वाली जगह पर गैप कोई ब्लास्ट होता भी है तो इससे जो है क्रू मेंबर्स के पास तक ये आँच ना आए और दूसरा ये जो है बर्दाश्त कर लेते हैं कि पूरी तरह से ड्रोन टैंक जो है बर्बाद ना हो। तो ये एक बड़ा कारण माना गया है, लेकिन इस कारण में स्पष्टीकरण नहीं पूरी तरह से माना गया है। रूसी टैंकों के फेल होने पर विशेषज्ञों की राय जो है वो बटी हुई है। सैन्य विशेषज्ञ रॉब ली हैं एक, जिनका मानना है कि समस्या टैंकों में नहीं है, बल्कि उन्हें तैनात कर, उन्हें तैनात करने, प्लानिंग और इन्फेंट्री से पर्याप्त सहयोग नहीं मिलने में है। यहाँ इन्फेंट्री से मतलब ये समझ सकते हैं आप, जो कि सहयोगी दल होता है किसी भी सेना का। कोई भी सेना यदि सामने युद्ध लड़ रही है तो उसके तो युद्ध लड़ने के बाद यदि किसी प्रकार का कोई नुकसान होता है, टैंक आदि किसी प्रकार से डिस्ट्रॉय होने के कगार पर आ भी जाते हैं तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि पीछे से सहयोग लेने, देने वाले जो इंजीनियर्स आदि होते हैं, वो आते हैं पीछे से और टैंक को जो है ठीक करना या फिर मदद देना होता है। तो इस प्रकार की मदद जो है रसिया को पूरी तरह से नहीं मिल पा रही है और प्लानिंग में थोड़ी सी मिस्टेक बताई जा रही है और साथ ही साथ उनकी तैनाती में भी थोड़ी सी मिस्टेक यहाँ पर की जा रही है रसिया के द्वारा, ऐसा दूसरे सैन्य विशेषज्ञ का मानना है। इस बारे में भी बहुत कम संदेह है कि रूसी सेना ने गलती होगी। यह जरूर हुआ है कि रूसी टैंक जो है कीचड़ में फंस गए हैं और उन्हें आसानी से शिकार बनाया जा सकता है। यदि कोई टैंक जो है कीचड़ के अंदर फंस जाए तो उसको जो है हमने जो अभी देखी थी एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स, उनके द्वारा टारगेट किया जाना काफ़ी आसान हो जाता है। रूस के 1400 टैंक में से एक तिहाई को तो तेल की कमी या कलपुर्जे नहीं होने की वजह से चालक दल ने छोड़ दिए हैं, ऐसा भी कहा जा रहा है रक्षा रक्षा विशेषज्ञों के द्वारा। क्योंकि किसी प्रकार से यदि टैंक में कोई कमी आ रही है तो रसिया जो है उनको ठीक नहीं कर रहा है, बल्कि उनको छोड़कर युद्ध के अंदर आगे वो बढ़ जा रहा है। विशेषज्ञों का कहना है कि नई तकनीक को देखते हुए टैंकों को आधुनिक बनाना होगा, तभी वे जंग में दुश्मन से बचकर लड़ पाएंगे। अब जो है चर्चा होगी भारत के बारे में कि भारत को ऐसा क्या करना चाहिए कि भारत की जो चिंताएं कम हो सकें। Indian army to use lessons from Russia Ukraine war in designing battle tanks for future. अब भारतीय सेना जो है उनकी नज़र पूरी तरह से रसिया यूक्रेन वॉर पर बनी हुई है और भारतीय सेना ने जो है पूरी तरह से एक सबक लिया है कि हमें जो है अपने टैंक की स्ट्रेटजी आदि जो है उनको पूरी तरह से बदलना होगा और इनकी डिज़ाइनिंग आदि को भी हमें पूरी तरह से समझना होगा। अब चर्चा होगी एक भारत के द्वारा बनाए गए एक टैंक के बारे में जिसको कि भारतीय सेना का हंटर किलर बोला जाता है। रक्षा मंत्रालय ने भारतीय सेना के लिए 118 अर्जुन एम के वन ए टैंक की खरीदी को मंजूरी दे दी है। यहाँ हम बात कर रहे हैं अर्जुन टैंक की। अर्जुन टैंक जो है पूरी तरह से भारत के द्वारा बनाया हुआ स्वदेश निर्मित, इसका लगभग 60% काम भारत के अंदर ही किया गया है, भारत के द्वारा ये पूरी तरह से बनाया गया है। और इसकी खूबियां जानकर आप आश्चर्यचकित रह जाएंगे कि जो गलतियां रसिया के द्वारा इस युद्ध के अंदर हो रही हैं वो गलतियां जो हैं हमारा जो डीआरडीओ है उसने पहले ही दूर ये गलतियां जो हैं, कमियां जो हैं, वो पूरी की पूरी कमियां जो हैं हमारे इस टैंक के अंदर दूर कर दी हैं। रक्षा मंत्रालय ने बताया कि मंत्रालय ने 23 सितंबर को भारतीय सेना के लिए 118 मुख्य युद्ध टैंक अर्जुन एम के वन ए की आपूर्ति के लिए हैवी व्हीकल्स ये सारी के सारे काम किए गए हैं रक्षा मंत्रालय के द्वारा।
अर्जुन एम के वन ए जो है वो अर्जुन टैंक, हालाँकि अर्जुन टैंक हम काफ़ी पहले से बना रहे हैं, लेकिन एम के वन जो है इसका एक अपग्रेडेड वेरिएंट है अर्जुन टैंक का, जिसको कि नए अभी जो है बनाने के लिए ऑर्डर दिया गया है और बहुत ही जल्द ये भारतीय सेना में शामिल हो जाएगा। भारतीय सेना का हंटर किलर की अगर बात करें तो इसकी खासियतें क्या-क्या हैं, तो रिमोट कंट्रोल वेपन सिस्टम इसके अंदर लगा हुआ है, कंप्यूटर ऑपरेटेड फायर सिस्टम इसके अंदर लगाया हुआ है और एडवांस लेड नेविगेशन सिस्टम इसके अंदर लगाया हुआ है। पूरी तरह से ये एडवांस टैंक है। लेज़र वार्निंग सिस्टम कहाँ से हमला हो सकता है, अब लेज़र वार्निंग सिस्टम को अगर समझें, अब जो हमले की मुख्य वजह है इसके रशियन टैंक के ऊपर वो ये है कि रसिया को पता नहीं चल रहा है कि ये हमला जो है कहाँ से हो रहे हैं। लेकिन यदि टैंक के ऊपर एक ऐसा सिस्टम फिट कर दिया जाए जिससे कि लग, कोई हमला करने वाली मिसाइल या कोई ड्रोन आ रहा है जिससे कि ये टैंक को पहले ही वार्निंग मिल जाए और टैंक जो है अपने आप ही अपनी किसी गन या किसी भी अन्य प्रकार की मदद से उस ड्रोन को या फिर उस मिसाइल आदि को खुद ही महसूस करने के बाद उसको डिस्ट्रॉय कर दे, तो ये दिक्कतें दूर हो सकती हैं। ऐसा ही किया गया है इसके अंदर, जिसको कि हम लेज़र वार्निंग सिस्टम बोलते हैं, laser guided warning warning system इसको कहा जा सकता है। ऐसा जो है अर्जुन टैंक के अंदर पहले ही डीआरडीओ ने फिट कर दिया है। चारों ओर नज़र रखने के लिए डुअल मैग्निफिकेशन और थर्मल इमेजिंग कैमरा इसके अंदर लगा हुआ है। थर्मल इमेजिंग कैमरा जिससे कि बोल सकते हैं कि शरीर की गर्मी या फिर किसी भी वा, वाहन आदि की गर्मी को भांपने के बाद ये इमेजेस शो कर देता है। कैमरे के माध्यम से इस पर नज़र रखी जा सकती है। गर्मी के माध्यम से इसको जो है थर्मल कैमरा बोला जाता है। सटीक निशाने के लिए फिन स्टेबलाइज्ड आर्मर आदि इसके अंदर लगे हुए हैं। काफ़ी एडवांस्ड ये टैंक है। हाइड्रोलिक और टू स्टेबलाइजेशन सिस्टम का स्टेरिलाइजेशन का सिस्टम का ये टैंक है। ऑटोमेटिक टारगेट ट्रैकिंग सिस्टम से लैस है ये। दुश्मन के हमलों को टैंक की सुरक्षा से कवच आर्मर लगा हुआ है इसके अंदर। लेटेस्ट एम के वन ए में पहले वेरिएंट के मुकाबले सत्तर से ज़्यादा नए फीचर जोड़े गए हैं। मतलब जो हमारा पहला टैंक था अर्जुन टैंक, उससे भी सत्तर, उससे भी सत्तर ज़्यादा फीचर, इस सत्तर से भी ज़्यादा फीचर जो है इसके अंदर जोड़े गए हैं। इन्हीं खूबियों की वजह से इस टैंक को हंटर किलर कहा जाता है। भारत का जो हंटर किलर है वो है अर्जुन टैंक। अर्जुन की टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसकी लंबाई जो है 10.6 मीटर है, ऊंचाई इसकी 9.5 मीटर है, चौड़ाई 3.8 मीटर, मैक्सिमम स्पीड जो है इसकी 70 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ये दौड़ सकता है। मेन गन जो है उसकी 120 mm की राइफल गन है, इंजन पावर इसकी 1400 हॉर्स पावर है। रेट ऑफ फायर जो है इसकी 6 से 8 राउंड पर मिनट ये जो है अपने द्वारा निकाल सकता है। चर्चा करते हैं कि ये टैंक भारत के अंदर कितने 118 जो है Arjun M K one A tank जो है इनको ऑर्डर पहले से ही दे दिया गया है। और साथ ही साथ चर्चा हो रही है कि ये लेजर गाइडेड सिस्टम है, जितने भी हमारे पास, चाहे वो टी सेवेंटी टू टैंक हो या फिर टी नाइन्टी टू टैंक हो, टी सेवेंटी टू या फिर टी नाइन्टी टू टैंक जो हमारे द्वारा रसिया के बनाए हुए इस्तेमाल किए जा रहे हैं, इनके अंदर भी हम जो हैं आने वाले समय में एंटी टैंक गाइडेड सिस्टम हम लगाने वाले हैं। ड्रोन्स की अगर बात की जाए तो भारत जो है बहुत ही जल्द ड्रोन्स के विकास के लिए, ड्रोन्स के निर्माण के लिए एक ग्लोबल हब बनने की तैयारी में लगा हुआ है। तुर्की चाहे भारत को वो बायरख्तार ड्रोन दे या ना दे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि भारत का जो ड्रोन का सिस्टम है वो अपने आप में काफ़ी विकसित है और ड्रोन्स के मामले में दुनिया में भारत एक अग्रणी देश है। हालांकि इस बात को भी इनकार नहीं किया जा सकता है कि आने वाले समय में युद्ध जो होंगे वो कुछ इसी प्रकार के ड्रोन्स आदि के माध्यम से ही युद्ध होंगे। जो पहले युद्ध चला करते थे टैंक आदि के माध्यम से, ये ट्रेडिशनल युद्ध आने वाले समय में ख़त्म हो जाएंगे। और वर्तमान की स्थिति में जब रसिया यूक्रेन युद्ध के अंदर हमने देखा तो सबसे ज़्यादा नुकसान जो है रसिया को हुआ इन्हीं ड्रोन्स के माध्यम से, जो कि बायरख्तार ड्रोन में मुख्य है। हालांकि और भी ड्रोन्स जो है वो सप्लाई किए गए हैं अन्य देशों के द्वारा, लेकिन रसिया कहीं ना कहीं फेल हुआ इन ड्रोन्स को इन ड्रोन्स को ट्रैक करने में और उनको नाकाम करने में कहीं ना कहीं रसिया जो है कमज़ोर रहा है। रसिया की ये नाकामी जो है कहीं ना कहीं सामने इस युद्ध में आई है। तो अन्य देश जो हैं, जैसे कि भारत की नज़र लगातार इस युद्ध पर बनी हुई है, तो इससे जो है भारत की सेना, जब हम इस बात को इतना कवर कर सकते हैं, जब हमारा ध्यान इस पर जा सकता है, हमारा और आपका, तो भारतीय सेना अपने आप में एक बहुत ही एडवांस सेना है और इस तरह के काम जो है भारतीय सेना द्वारा पहले ही सोच लिए गए होंगे। अर्जुन टैंक के इतिहास के बारे में बात करें तो उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर डीआरडीओ ने अर्जुन मेन बैटल टैंक का प्रोजेक्ट शुरू किया था। उन्नीस सौ बहत्तर में इस प्रोजेक्ट को शुरू किया गया था। उन्नीस सौ छिहत्तर में इस प्रोजेक्ट में जो है शामिल किया गया इसको। उन्नीस सौ तिरासी में जर्मनी की एक फर्म के साथ कंसल्टेंसी एग्रीमेंट के बाद प्रोजेक्ट जो है ये शुरू हुआ। उन्नीस सौ तिरासी के बाद पूरी तरह से ये शुरू हुआ। उन्नीस सौ नवासी में पहला इसका प्रोटोटाइप बनकर तैयार हुआ। प्रोटोटाइप जब इसका बनकर तैयार हुआ तो प्रोटोटाइप को लॉन्च इसके द्वारा किया गया। इसके बाद चर्चा की जाए 2000 के अंदर, तो सन 2000 में भारतीय सेना ने 124 अर्जुन एम के वन टैंक का ऑर्डर दिया था। 124 एम के वन जो अर्जुन टैंक हैं, इनका ऑर्डर दिया गया भारत के द्वारा 2000 में। 2004 में 16 अर्जुन एम के वन टैंकों को भारतीय सेना में शामिल किया गया। 2019 में भारतीय सेना ने 45 टैंकों के साथ पहली अर्जुन रेजिमेंट तैयार कर ली थी। 2010 में 124 नए अर्जुन टैंकों का ऑर्डर दिया गया। 2010 के बाद हमने जो चर्चा की 124 जो और टैंक्स आने हैं, इनका ऑर्डर जो है पूरी तरह से अभी दिया गया है। उम्मीद है साथियों ये सेशंस आपको जो है पसंद आ रहा होगा। पसंद अगर आपको आ रहा हो तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हाँ, अगर ध्यान दें हम इस खबर पर तो indigenously developed laser guided anti tank missile successfully tested by DRDO army, मतलब एक ऐसा सिस्टम जो कि टैंक के अंदर लगाया जाएगा, उसका सफल परीक्षण डीआरडीओ द्वारा पहले ही कर लिया गया है। तो ज़्यादा चिंता की बात भारत के लिए नहीं है। DRDO Indian army successfully tested indigenously developed anti tank missile. Anti tank missile जो है वो भी भारत के द्वारा स्वदेश निर्मित की जा चुकी हैं और डीआरडीओ और इंडियन आर्मी ने इनको सफल सफलतापूर्वक इनका परीक्षण भी कर लिया है। उम्मीद है साथियों आज का ये सेशन आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो अपने साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।